गुड मॉनिंग अब्रिबन वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनल सीमा चोहान व्लोग्स तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग तो आज मैं फिल से आगी हूँ एक नई वीडियो लेके तो अभी गाइस अभी बज रहे हैं सुभा के मतलब 11 बजने वाले हैं अभी आपने ब्रे अब ही चलते हैं हम बाहर बाहर का आपको दिखा देते हैं आज का जो है मौसम वो कैसा है तो वह भी दिखा देते हैं कि देखिए मौमी नहागे यहां बैठे हुए हैं दूप सेखने के लिए और यहां पर देख सकते हैं आप दूप बहुत अच्छी लगी हुई है यह देखिए दूप आज बहुत अच्छी है आज मौसम बिल्कुल साफ है कल तो बहुत जादा ऐसे वैदर थोड़ा खराब जैसा था तो आज तो बहुत बड़ी दूप लगी हुई है यहां पर अभी अलमीरा का काम जो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है तो अभी तो फिर आवाज तो फिर आपको पता हिए कैसी तो यहां अभी ममी कर रहे हैं ब्रेक फास्ट अभी अमारा ब्रेक फास्ट नहीं हुआ है ग्यारा बज गये है वह भी ब्रेक फास्ट नहीं हुआ है यह देखे इधर भी देख सकते हैं आप ये देखे दूप जो है बहुत अच्छी लगी है आज तो अभी चलते हैं हम अंदर अंदर चलते हैं अनाया कहां गई जा क्या क्या आगने पॉर्टी कर दिया चलो अनाया पेनेगी पजामा पजामा पेनो अनाया पेनो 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 पजामा पेनो चलो तो गाइस अभी हम कर लेते हैं ब्रेक फास्ट और अभी मिलते हैं अब हम थोड़ी देल में अभी यहां पर बन रही है चाय यह देख सकते हैं आप चाय तो लगने रही है आपको रूदी लग रहा होगा पर चाय ही है तो अभी हम कर लेते हैं ब्रेक फास्ट तो मिलते हैं अभी हम थोड़ी देल में आपसे बाइ बाइ हैं तो गाइज अभी हमने ब्रेक फास्ट जो है वो कर लिया है अभी हम रैडी भी हो गए हैं तो अभी जो है आज बनेगा साग तो साग को पहले हमें निकालना पड़ेगा थोड़ा सा यहां पर भी लगा हुआ है साग तो अभी हम निकालेंगे साग खेत से जाके तो अभी चलते हैं फिर खेत में तो चलो चलते हैं तो गाईज यहां पर देख सकते हैं आप कितना अच्छा लगा हुआ है यहां पर सरसो का साग और सात में यह जो लगे हुए हैं बीच-बीच में यह वाले यह जो हैं यह हैं लहसुन और वहां पर मुलीव गिरवी हैं यह हैं हमारे तुल्सी तुलसी देख सकते हैं यह वाले तुलसी है और वहां पर मुली वगेरा लगाई हुई है वहां धनिया वगेरा है तो अभी निकालते हैं हम साग तो उसके लिए पहले हम ले आते हैं बरतन कोई जिसमें हम साग निकालेंगे तो अभी उसको लेके आते हैं फिर निकालते हैं सा झाल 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 मैं यहां पे पहले निकाल झाल रही थी पहले साग अई वको यह को पाल्ड यहांसे तो मम पर वाय है पसंद नहीं आया तो ममा बोलते हैं रहन दे तू मतबस कि मैं खुद निकाल रही अच्छे से तो अभी ममा निकालते हैं खुद से यह देखी वैसे तो ममा ही करते थे पहले मतलब सारा काम पर अभी ममा की तबियत ठीक नहीं रहती है तो करके अब यह देखी इधर नाया नायूक कर रहा है गंदी बच्ची कि मैं निकालों तो अभी ना मैं हमने साग जो है वो निकाल दिया है यह देखी अभी मम्मी इसको जड़ो है साफ कर रहे हैं यहां पर बनने जाते हैं बच्चा नायूक क्या कर रहे हो आप और अनाया को देखो यहां पर कच्चा ही साग खा रही है तो अभी हम भी कर देते हैं हेल्फ पर यहां तो अभी इसको साफ कर देते हैं फिर इसको वह दो गए थोड़ के लिए रख देंगे पिर इसको हम काटेएगे तो शाम को बनेगा हमारे साग तो जिसने साग खाना है तो वह आ तो अभी कर लेते हैं हरे मिलते हैं थोड़ी देर में हमने में आना पड़ा है बैंक बैंक… तो आप प्लीस बतायाय करके की यह कौन सा बैंक है है यहां यह मदलूग कि इस लिगेशन वे हैं बैंक का तो पता लगी गया हुकूर कि कौन सा है पर लोगेशन कौन सी है कि यह कहां पर है तो प्लीस बतायायगा जब भी के बताएं तो आणिए बनाज़ सेience दिखến्व See तो गाइस काम जो है वो खतम हो गया तो अभी हम जा रहे हैं बापीस तो मिलते हैं थोड़ी देर में हाऊ कैंष्टाइस मलते हैं बापीस माइस मड़जाएससॉ मिलते हम जाएसस्किरत रहे हैं रहे हैं बाते हैं आर nine कर दो कर दो कर दो तो गाइज अभी आगे हुने बापिस तो हम गए थे तो आपको पता लगी गया होगा कि हम कहां गए थे तो अभी आगे हम बापिस तो अभी चेंज कर लेते हैं कपड़े बगीरा तो उसके बाद अभी अमने खाना में नहीं खाया हुआ है तो आपको थोड़े दिनों में बता देंगी कि मुझ क्या सरप्राइज है आपके लिए तो अभी तो नहीं बता सकते पर बताएं कि अभी आपको थोड़े दिनों में बहुती जल्द तो उसके लिए तो आपको वीट करना पड़ेगा तो अभी हम खा लेते हैं खाना तो अभी अनाया है उपर उपर तो मिलते हैं अभी थोड़े देर बात बाई-बाई-बाई-एलो बुड इवनिंग आवरिवन तो अभी बज़ है ऑनाय कोक्ति हैं और अपक और शॉर नाया कोक्ति है और कैसा जुख रही नाया कॉरे जिए नाया कंब कॉंए थैसे में और कूं अधर판 पीछे बैठे हुए है मम्मी तो यहां पे बैठे हुए है यह देख सकते हैं आप पता नहीं कौन है यह हम नहीं जानते तोर लगा है साथ में हीटर हीटर लगा हुआ है क्योंकि यहां पे ठंड बहुत ज्यादा है इसलिए तो गाइज अभी जो है इस वीडियो का एंड मैं यहीं पे कर देती हूँ तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में तो तब तक के लिए बाइबाई और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्स सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक यू